क्या आपको भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है जब भी आप वीडियो अप्लोड कर रहे हैं तो इस तरीके से आपके सामने आ रहा है Too Many Strike Due To Community Guidelines Strike You Can Not Upload Videos At This Time क्या आपके सामने भी ये प्रॉब्लम आ रहे हैं यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ जैसे मैं YouTube को Open करती हूँ और यहाँ पर मैं प्लस के आइकन पर किलिक करूँगी और यहाँ से मैं वीडियो अप्लोड करूँगी यहाँ से मैं एक वीडियो सेलैक्ट कर लेती हूँ और जैसे ही मैं ये वीडियो अप्लोड करने जा रही हूँ मेरे सामने ये problem सो हो रही है यहां से मैंने इसे done कर दिया है और यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये मैंने कर दिया है और यहां पर आप देख सकते हैं मैं कोई भी title यहां पर लिख देती हूँ यहां पर मैं type कर देती हूँ सोरो जो सी व्लोक्स और इस तरीके से आप कुछ भी जैसे टाइटल लिख रहे हैं यहाँ पर मैंने यह अपलोड की यहाँ पर मैंने यह सब कुछ लिख दिया है और यहाँ से मैं इसे अनलिष्टिट की जगा पबलिक कर देती हूं और यहाँ पर अपलोड ए शॉर्ट पर किलिक करूँगी यहाँ पर अब मैं यॉर वीडियो पर जाऊंगी लाइबरेरी में जाने के बाद यॉर वीडियो पर जाऊंगी और यहाँ पर यह वीडियो जो है यह सो हो रही यहाँ पर अब आप देख सकते हैं यह problem हमें सो हो रही है too many strike due to community car lines strike you cannot upload videos at this time यानि अगर आपके पास आपके चैनल पर community car lines strike आ चुका है तो आप एक week के लिए video upload नहीं कर सकते हैं अगर आपके चैनल पर एक strike आया है अगर दो आई हैं तो आप दो वखतों तक video upload नहीं कर सकते हैं अगर आपके पास तीन community car lines strike आ जाते हैं 90 दिनों के अंदर तो आपका चैनल जो है terminate हो जाएगा यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ वाइटी स्टूडियो में notification पर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर community guidelines strike 1 आ चुका है मैंने appeal भी किया था जो कि वो unsuccessful रहा यानि review के लिए मैंने भेजा था जो कि unsuccessful रहा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसा content मैंने ऐसा content अपने चैनल पर upload कर दिया था जो कि यूट्यूब की community guidelines के खिलाफ है जिससी की मेरे channel पर community guidelines strike आ चुका है अगर आपके channel पर community guidelines strike आ चुका है तो आप 1 हफते तक यानि 1 week तक आप video upload नहीं कर सकते हैं after 1 week के बाद आप अपने channel पर videos upload कर सकते हैं so I hope you like this video